नमस्कार, मैं हूं सलामत अली और आप देख रहे हैं DRV NEWS. बात करेंगे मुंबई की। मुंबई में वैक्सीनेशन का काम ज़ोरों से चल रहा है। जहां एक तरफ कोरोना अपने पैर पसार रहा है तो वहीं वैक्सीनेशन को लेकर भी प्रशासन सतर्क है और सख्ती से काम करती दिखाई दे रही है। मुंबई के 227 वार्डों में वैक्सीनेशन को लेकर काम किया जा रहा है। कोरोना को मात देने के लिए मुंबई में जारी वैक्सीनेशन के दायरे को बढ़ाया जाएगा। राज्य के पर्यावरण मंत्री Aditya Thackeray ने बीएमसी अधिकारियों को निर्देश दिया है कि मुंबई के सभी 227 वार्डों में वैक्सीनेशन सेंटर शुरू किए जाए। शिवसेना नगर सेवक और स्वास्थ्य समिति के पूर्व अध्यक्ष अमय घोले के प्रयास से वडाला पश्चिम स्थित एकवर्त बीएमसी टीबी हॉस्पिटल में वैक्सीनेशन सेंटर शुरू किया गया। इसके इलाके में वैक्सीनेशन सेंटर शुरू होने से वडाला पूर्व, पश्चिम और माटुंगा के लोगों को फ़ायदा होगा। यहां प्रतिदिन 400 से अधिक लोगों को कोरोना का डोज दिया जाएगा। आपको बता दें कि मुंबई में वैक्सीनेशन का कार्य तेज़ी से चल रहा है। हालांकि वैक्सीनेशन की कमी के कारण कई सेंटर बंद हो गए हैं। किशोरी पेडनेकर ने कहा है कि जल्द ही मुंबई में वैक्सीनेशन के 100 और सेंटर शुरू हो जाएंगे। इससे लोगों को वैक्सीनेशन के लिए ज़्यादा दूर नहीं जाना पड़ेगा और इंतज़ार भी नहीं करना पड़ेगा। ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। इसके अलावा हमारे चैनल DRV NEWS को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।